Hello friends, Jagruti's veg food में आपका स्वागत है और मैं हूँ जागृति भट्ट। आज हम बनाएँगे suji dhokla. बहुत ही झटपट बन जाएगा और एकदम आसानी से बन जाएगा फ्रेंड्स। तो ये है इसके इंग्रेडिएंट्स। तो यहाँ पे एक कप जितनी सूजी हमने ली है वो उसे हम बड़े से बाउल में डाल देंगे। इसमें हम डालेंगे दही, थोड़ी सी हम इसमें हींग डालेंगे, नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ी सी इसमें एक छोटी चम्मच जितनी डालेंगे चीनी और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी मिलाएँगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखो इस तरह से ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा थोड़ा पानी मिला के इस तरह का घोल हम तैयार कर लेंगे। एकदम पतला भी नहीं और बहुत थिक भी नहीं, इस तरह का। तो देखो ये हमारा ढोकला का बैटर जो है बिल्कुल रेडी है। इसे हम ढककर थोड़ी देर रेस्ट देंगे 10 से 15 मिनट। 10 से 15 मिनट के बाद देखो ये सूजी हमारी फूल के अच्छे से सेट हो चुकी है। अभी हम यहाँ पे गैस पर कढ़ाई रखेंगे। इसके ऊपर हमने स्टैंड रखा है और इसमें पानी डाल के इसे उबलने देंगे। जब तक ये उबल के तैयार होता है तब तक हम यहाँ पे ढोकला की तैयारी कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने एल्यूमिनियम का मोल्ड लिया है, उसमें हम ग्रीस कर लेंगे तेल से। और यहाँ पे जो हमने बैटर तैयार किया है उसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हल्दी पाउडर अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। अगर हल्दी पाउडर के गट्ठे वगैरह रह गए तो जब हम इसमें फ्रूट सॉल्ट डालेंगे तो वहाँ से जहाँ पे हल्दी का गट्ठा रह गया वहाँ से रेड बबल्स हो जाएँगे। तो इस बात का खास ध्यान रखें फ्रेंड्स। तो अभी हमने यहाँ पे फ्रूट सॉल्ट डाल दिया, इनो फ्रूट सॉल्ट लिया है मैंने, और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखो ये अच्छे से मिक्स कर लिया। अभी हम इसे ढोकला के जो मोल्ड हमने तैयार किया है उसमें डालेंगे। ये पानी हमारा अच्छे से उबल चुका है। अभी हम इसमें ढोकला करने रख देंगे।
तो इसे ढककर अच्छे से पकने देंगे। दस आठ से दस मिनट का टाइम लगेगा फ्रेंड्स। फिर ज़्यादा भी लग सकता है, आप चेक कर लें चप्पू की मदद से ढोकले हमारे पके हैं कि नहीं। जब तक ढोकला हमारा तैयार होता है तब तक हम यहाँ पे तड़का तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे कढ़ाई में एक चम्मच जितना तेल लिया, उसमें राई डाल दी, अक्खा जीरा डाल देंगे, तिल डाल देंगे, थोड़ी सी हींग ली है हमने वो डाल देंगे। अभी हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता। तो देखो ये तड़का हमारा तैयार हो गया और यहाँ पे ढोकला हम चेक करेंगे हो गया है कि नहीं। देखो अच्छे से फूल चुका है ढोकला और चप्पू भी एकदम क्लीन आया है। तो ढोकला हमारा बिल्कुल रेडी है, इसे हम निकाल लेंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। देखो एकदम सॉफ्ट ढोकला हमारा बनके तैयार हुआ है। तो थोड़ा सा इस तरह से किनार निकाल के साइड में से इसे हम एक डिश में निकाल लेंगे। तो देखो अच्छे से एकदम जालीदार सूजी का ढोकला हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है फ्रेंड्स। अभी हम इसके ऊपर तड़का लगाएंगे। थोड़ा सा कोपरे का छीण हमने लिया है वो डाल देंगे। तो ये ढोकला हमारा बिल्कुल रेडी है फ्रेंड्स। मैं इसे आपको कट करके दिखाती हूँ। आप देख रहे हैं कितना सॉफ्ट है एकदम और अंदर से एकदम जालीदार और अच्छे से ढोकले बने हैं हमारे, बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। तो फ्रेंड्स बनाइए और अपने अनुभव हमारे साथ Jagruti's veg food पर शेयर करें। बताएं कैसी लगी आपको रेसिपी। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you.